अस्सलाम वालेकुम, वेलकम आप सभी का इस नए वीडियो में। तो आज का वीडियो आप लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है। आज इस वीडियो में हम देखने वाले हैं जम्मू कश्मीर में जो हमारी अंडर ग्रेजुएट कोर्सेज की एडमिशन प्रोसेस है 2024 सेशन की, वो कब से स्टार्ट होगी, किस तरह से स्टार्ट होगी, चाहे कश्मीर यूनिवर्सिटी के एफिलिएटेड कॉलेजेस हों जो हर डिस्ट्रिक्ट में दो दो तीन कॉलेजेस होते हैं, या क्लस्टर यूनिवर्सिटी श्रीनगर के एफिलिएटेड कॉलेजेस हों, क्लस्टर यूनिवर्सिटी ऑफ जम्मू के जो है एफिलिएटेड कॉलेजेस हैं उनमें भी हम देख लेंगे, central university of Kashmir, central university of Jammu या अदर जो ऑटोनॉमियस ब्रांचेस हैं जैसे इस्लामिया कॉलेज वगैरह हैं, उनमें एडमिशन किस तरह से होंगे, कब तक होंगे, प्रोसीजर क्या रहता है एडमिशन्स का, सारा का सारा मैं आपको आज इस वीडियो में डिटेल में समझाने वाला हूं। तो आज का ये वीडियो आप लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है। इस वीडियो को पूरा एंड तक देख लेना, चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना और उसके साथ साथ हमारा टेलीग्राम ग्रुप और WhatsApp group दोनों ज्वाइन कर देना, दोनों की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। और उसके साथ साथ आप हमें इंस्टा पे भी फॉलो कर सकते हैं, उसकी भी लिंक मिल जाएगी, फेसबुक पे फॉलो करना है उसकी भी लिंक मिल जाएगी। हर जगह आपको हमारे अपडेट्स मिलते रहेंगे, इसलिए टेलीग्राम ग्रुप और WhatsApp group दोनों को ज्वाइन करके रख लेना है। एडमिशंस, scholarship, जॉब अपडेट्स सारे के सारे आपको वहां पे मिलते रहते हैं। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए हुए आपके एडमिशन की प्रोसेस यहाँ पे हम समझते हैं, समझाने की कोशिश करते हैं, समझते हैं भी हैं और समझाने की कोशिश भी करते हैं। देखिए, अगर आप अभी ट्वेल्थ में हैं और मार्च सेशन में आप अपना एग्जाम देने वाले हैं या ट्वेल्थ आपने क्लियर किया है और जम्मू कश्मीर में आप किसी कोर्स के लिए एडमिशन लेना चाहते हो, कश्मीर यूनिवर्सिटी के अंडर, जम्मू यूनिवर्सिटी के अंडर, क्लस्टर यूनिवर्सिटी श्रीनगर जम्मू के अंडर, सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ में लेना चाहते हो, किसी भी यूनिवर्सिटी में अगर आप किसी भी कॉलेज में अंडर ग्रेजुएट का कोई डिग्री का कोर्स, जनरल डिग्री का कोर्स करना चाहते हैं तो उसकी एडमिशन की जो प्रोसेस है वो हम समझेंगे पहले। लेकिन उससे पहले आप लोगों को एक बात समझना होगा, जो कोर्स के प्रोसेस में यहाँ पे जम्मू कश्मीर में चेंज हुई है वो ये है। पहले आप सभी को पता था कि जब हम ट्वेल्थ पास करते थे हम सिंपली कॉलेज में जाते थे, वहाँ पे हम जाते थे, वहाँ पे हम चार पांच सब्जेक्ट्स चूज़ कर लेते थे, जिसमें हम बीए करते थे, बीएससी करते थे, बीकॉम करते थे, या फिर कुछ कुछ कॉलेजेस जो थे वो ऑनर्स में भी एडमिशन्स करवा देते थे। और कॉलेज आप जाए गए वहाँ पे, आपने अपनी स्ट्रीम चूज़ की, बीए की करना है, बीएससी करना है, बीकॉम करना है, आपने एडमिशन उसमें ले लिया और उसके बाद आप आगे घर दस हज़ार फी पे करते तो नेक्स्ट डे से आप अपने कॉलेज वगैरह जाते थे। लेकिन अब की बार जो वो प्रोसेस है वो पूरी की पूरी ख़त्म हो चुकी है। पिछले एक साल से वो एडमिशन की जो प्रोसेस है उसको भी ख़त्म कर दिया गया है। एडमिशन की प्रोसेस अब उस तरह से नहीं होगी जैसे पहले होती थी। और सबसे इंपॉर्टेंट आपका कोर्स जो है उसको भी यहाँ पे चेंज किया गया है। न्यू एजुकेशन पॉलिसी 2020 को इंप्लीमेंट किया गया है पूरे थ्रू आउट इंडिया में, ऑल ओवर ऑल ओवर इंडिया में इंप्लीमेंट किया गया है और जम्मू कश्मीर के जो कॉलेजेस हैं उसमें भी इंप्लीमेंट हो गया। अब उसमें इंप्लीमेंट अगर हो गया तो आप लोगों को एक बात समझनी चाहिए कि जो आपका सिंपल पहले B A, B S C, B com वगैरह होता था वो अब की बार नहीं होता है, ठीक। अब वो नहीं होता। अब आपको क्या काम करना पड़ता है, अब जब आप एडमिशन करोगे आपको एक मेजर सब्जेक्ट दिया जाता था अब एक मेजर सब्जेक्ट दिया जाता है आपको, जैसे physics, chemistry, zoology, botany, biochemistry, biotechnology, microbiology, कोई एक सब्जेक्ट आपको दिया जाएगा। या आर्ट्स में से आपका कंप्यूटर साइंस है या geography, history, civics, geography, political science, कोई एक सब्जेक्ट आपको दिया जाएगा। तो आपको एक मेजर सब्जेक्ट दिया जाएगा जिसमें आपको चार साल वो सब्जेक्ट रखना पड़ेगा और उसके साथ साथ फिर आपको कुछ माइनर सब्जेक्ट्स भी दिए जाएंगे दो तीन, और मल्टीपल डिसिप्लिनरी सब्जेक्ट्स भी दिए जाएंगे एक दो, और स्किल सब्जेक्ट्स भी आपको एक दो दिए जाएंगे। और ये काफ़ी सारे सब्जेक्ट्स आपके बनते हैं, छः सात सब्जेक्ट्स आपको बनेंगे जिनको आपको ग्रेजुएशन करना होगा। लेकिन ग्रेजुएशन जो आपकी होगी वो आपको एक सब्जेक्ट में होगी जिसको ऑनर्स कहते हैं, वही ऑनर्स आपको होगा। एक सब्जेक्ट आपको मेजर रहेगा जो आपको चार के चार सालों में पढ़ना होगा, और बाकी आपको माइनर सब्जेक्ट्स रहेंगे जो सेमेस्टर में चेंज होते रहेंगे आगे आगे चल के। और उसके साथ साथ एक और भी चेंज इसमें हुई है, वो ये है कि पहले जो हमारी ग्रेजुएशन होती थी वो तीन साल की होती थी, आपको पता ही होगा तीन साल ग्रेजुएशन होती थी, छः सेमेस्टर्स में डिवाइड होती थी हमारी ग्रेजुएशन। लेकिन अब की बार वो प्रोसेस है वो चेंज हो गया। अब आपकी जो ग्रेजुएशन है वो तीन साल नहीं, वो चार साल चलेगी। किस तरह से चार साल चलेगी? तीन साल में भी आपको मिल जाएगा, कोई इशू उसमें नहीं है। चार साल आपको ग्रेजुएशन इस तरह से चलेगी कि आपको छः सेमेस्टर आपने दिए, छः सेमेस्टर के बाद आपकी S G P A calculate की जाएगी। अगर आपकी S G P A seven point five या सेवन पॉइंट फाइव के एबो आती है तो उस कंडीशन में आपको फोर्थ ईयर में एडमिशन दिया जाएगा, यानी कि सेवन्थ सेमेस्टर और एट्थ सेमेस्टर के लिए एडमिशन दिया जाएगा। और वो जो आपका फोर्थ ईयर होगा वो रिसर्च का ईयर ईयर आपको माना जाएगा और उसमें आपको रिसर्च की सर्टिफिकेट भी मिल जाएगी और आपको जो है वो थ्री प्लस वन ग्रेजुएशन भी मिलेगी और आपको सॉरी तीन साल की ग्रेजुएशन मिलेगी और एक साल की आपको रिसर्च भी उसमें मिलेगी, ठीक। लेकिन उसके लिए आपको S G P A seven point five या सेवन पॉइंट फाइव के अबो आपकी होनी चाहिए। तब अगर उससे कम आ जाती है तो आपको तीन साल की सिंपल ग्रेजुएशन दी जाएगी, ऑनर्स उसमें आपको दिया जाएगा तो हो गया। लेकिन अगर आप चार साल का कर लोगे, सेवन पॉइंट फाइव के अबो आपकी परसेंटेज उसमें है, तो आपको जो है वो एक साल रिसर्च का दिया जाएगा। उसके बाद फिर आप एमएससी वगैरह जो कुछ भी करना होगा, पीजी वगैरह आप इजीली उसमें कर सकते हैं। और तीन साल वाले भी जो है वो वो भी पीजी में एडमिशन ले सकते हैं, उसका भी कोई इशू यहाँ पे नहीं है। यहाँ तक आपको समझ आ गया जो मेजर चेंजेस हैं जो आप सभी को समझने की जरूरत है। अब हम बात करेंगे एडमिशन की प्रोसेस की। देखिए अब जो मैंने आपको पहले बोला कि एडमिशन की प्रोसेस चेंज हुई है, अब की बार क्या है कि कॉलेज वाले आपको खुद से एडमिशन नहीं दे सकते, चाहे कोई भी कॉलेज हो, कश्मीर यूनिवर्सिटी का, जम्मू का, कोई भी कॉलेज अगर है कश्मीर डिवीजन का, जम्मू डिवीजन का, वो खुद से एडमिशन नहीं दे सकते। क्यों नहीं दे सकते? क्योंकि अब की बार आप लोगों को जो है वो एंट्रेंस देना पड़ेगा। जैसे लास्ट ईयर 2023, लास्ट ईयर क्या मतलब इस साल 2023, अब यही साल चल रहा है, इस साल 2023 का, और अभी कल से नया साल हमारा स्टार्ट होने वाला, उसमें भी वही रहेगा। आप लोगों को एनटीए का एंट्रेंस यानी कि CUET central university common entrance test आपको क्वालिफाई करना पड़ेगा। उस एंट्रेंस के बेस पे ही आप लोगों को डिफरेंट डिफरेंट कॉलेजेस में एडमिशन मिलेगा। कोई भी कॉलेज हो, किसी भी यूनिवर्सिटी के एफिलिएटेड हो, उनमें एडमिशन मिलेगा। डायरेक्टली आपको जैसे पहले मिलता था आंखें बंद करके एडमिशन, वैसे अब आप लोगों को एडमिशन नहीं मिलेगा, ठीक। इसलिए आपको क्या काम करना पड़ेगा, अभी आपका जो एडमिशन की प्रोसेस है वो मार्च में आपकी स्टार्ट हो जाएगी। मार्च में एनटीए आपके एप्लीकेशन फॉर्म रिलीज करेगी सीयूईटी की। आपको सिंपली क्या काम करना पड़ेगा, सीयूईटी का एप्लीकेशन फॉर्म भरना पड़ेगा। साढ़े सात सौ उसकी फी होती है।
फॉर्म भरा, सब्जेक्ट आपने सेलेक्ट किए, यूनिवर्सिटी आपने सेलेक्ट की, उसके बाद आपको फिर मई में 21 मई से लेकर 31 मई तक आपको एंट्रेंस देना पड़ेगा। एंट्रेंस आपने दिया, जून में आपका रिजल्ट आ जाएगा और जून में आपकी काउंसलिंग की प्रोसेस चलेगी। जुलाई अगस्त से आप लोगों का जो क्लास वर्क का शेड्यूल है वो यहाँ पे स्टार्ट हो जाएगा। ठीक, याद रखना आपको एंट्रेंस देना है, एंट्रेंस के बेस पे आपको एडमिशन होंगे, कॉलेज वाले खुद से एडमिशन आप लोगों को नहीं दे सकते हैं, इसलिए आपको एंट्रेंस की भी तैयारी करनी पड़ेगी, अपने बोर्ड एग्जाम्स की भी तैयारी करनी पड़ेगी, और जिन्होंने बोर्ड एग्जाम क्लियर किया है वो एंट्रेंस की तैयारी कर लो। अब एंट्रेंस अगर है उतना बड़ा कोई तूफान नहीं है कि पंद्रह सब्जेक्ट बीस सब्जेक्ट का पेपर देना है। सिंपल, अगर आप फिजिक्स में ऑनर्स करना चाहते हो, अपनी फिजिक्स में ग्रेजुएशन करना चाहते हो, तो ट्वेल्थ की फिजिक्स आप एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग पढ़ लो, उसी के हिसाब से आपका पेपर आ जाएगा और उसी के हिसाब से आपका फाइनल उसमें एनसीआर मतलब सीयूईटी का पेपर आ जाएगा और वही आपका सिलेबस यहाँ पे रहने वाला है। कोई लंबा उतना लंबा चौड़ा सिलेबस नहीं है, छोटा सा एंट्रेंस आपको एनटीए का देना पड़ेगा, इंडिया लेवल का एंट्रेंस होता है, उतना छोटा भी नहीं है कि आप दस दिन पढ़ के चले जाओगे एंट्रेंस देने, उतना छोटा भी नहीं है। लेकिन एनटीए का एंट्रेंस है, नेशनल लेवल का एंट्रेंस है, इंडिया लेवल का एंट्रेंस है, वो आप लोगों को देना पड़ेगा और उसी के बेस पर आप लोगों को एडमिशन यहाँ पे मिल जाएंगी। तो वीडियो लंबा हो रहा है, लगभग साढ़े सात मिनट का वीडियो होगा, वीडियो को मैं खत्म कर लूंगा। सभी सम, समझ आ गया हो आपको कि किस तरह से एडमिशन होंगे। मार्च में फॉर्म आ जाएंगे, भर दीजिए। अगर आपका रिजल्ट ना भी आया होगा उस टाइम तो भी आप भर सकते हैं, कोई इशू उसमें नहीं है। रिजल्ट आ जाएगा, उसके बाद आपको रिजल्ट अपना अपडेट करना पड़ेगा। फिलहाल मैं वीडियो को यहीं पर खत्म कर रहा हूँ। कोई डाउट कोई कन्फ्यूजन होगा कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं।